Hello everyone, welcome to Gyanveda online classes. आज हम शुरू करने वाले हैं history लेक्चर्स की सीरीज़ और हमारा फर्स्ट टॉपिक है इसमें the revolt of 1857, that is the प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम। भारत का पहला प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम पढ़ने से पहले, मेन टॉपिक पे आने से पहले मैं आपको इसके बारे में ब्रीफ में बताती हूँ। ब्रीफ में यह है कि ये स्टार्ट जो कोई भी स्वतंत्रता संग्राम या किसी भी बड़े लेवल पे जब हमारी कोई लड़ाई या आक्रोश जो होता है उसका बहुत ही रीज़न जो होता है बहुत पुराना होता है, यानी कि ये सौ साल से चली आ रही प्रॉब्लम है जिसका एक रिजल्ट है ये पहला स्वतंत्रता संग्राम। तो आइए हम देखते हैं स्टार्टिंग से 1757 में बैटल ऑफ प्लासी हुआ था। 1757 में बैटल ऑफ प्लासी हुआ था जिसमें ईस्ट इंडिया कंपनी ने कैप्चर कर लिया था ओडिशा और बंगाल को। कैप्चर करने के बाद इन लोगों ने दीवानी राइट्स ले ली थी उधर की, और उसके बाद में इन लोगों ने आ, हमारे ऊपर क्या, उसके बाद उन्होंने ऐसी कुछ पॉलिसीज़ बनाई जिसका रिजल्ट हमारा ये संग्राम हुआ। एज अ रिजल्ट हमारा 1857 रिवोल्ट हुआ। इनके कारण के बारे में, इसके नेचर के बारे में अब हम इन डिटेल पढ़ेंगे। तो ये पहला ऐसा, इसको हम बहुत सारे नामों से जानते हैं, जैसे आप देख सकते हैं हम इसको जानते हैं रिवोल्ट ऑफ 1857, इंडियन म्यूटिनिटी, भारत का पहला महान विद्रोह, द रिवोल्ट ऑफ 1857 या फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। ये इतने सारे नाम इनके नेचर के बारे में है कि किस टाइप का इसका स्वरूप है। सब भारत के इतिहासकारों ने इसको बहुत अलग-अलग तरीके से डिफाइन किया है। अगर एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है कि हमें फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस किसने कहा था, तो आपको नाम याद रखना है विनायक दामोदर सावरकर। ये नाम आपको याद होना चाहिए कि ये किसने बोला, बोला था फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। उसके बाद हम देखते हैं कि ये रिवोल्ट इतना बड़ा क्यों था, क्योंकि ये पहला ऐसा रिवोल्ट था जहाँ सारे भारतीयों ने मिलकर अंग्रेजों की तरफ लड़ाई लड़ी थी। पहला ऑर्गेनाइज्ड रिवोल्ट था। ठीक है, हम बोल रहे हैं कि रिवोल्ट सिपाही British East India company की तरफ ये किया गया था और इसमें लोगों का मास पार्टिसिपेशन हुआ था। अब इनके कारणों पे हम एक बार नजर डालते हैं तो इसके कारण निम्नलिखित है, यानी कि पॉलिटिकल कारण, राजनीतिक, social and religious, economic, immediate and military, यानी कि राजनीतिक कारण, सामाजिक धार्मिक कारण, आर्थिक कारण, तुरंत जो हुए थे वो तत्कालीन कारण और सैनिक कारण। सबसे पहले हम राजनीतिक कारण की बात करेंगे। राजनीतिक कारण में सबसे पहला कारण है डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स। अब इसमें सबसे पहला क्वेश्चन ये बनता है कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स किसने दी थी, तो आपको नाम यह पता होना चाहिए लॉर्ड डलहौजी। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी किसने दी थी, तो आपको डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पता होनी चाहिए कि ये पॉलिसी लॉर्ड डलहौजी ने दी थी।
लॉर्ड डलहौजी, अब ये डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को हड़प की नीति भी कहा जाता है। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स में लॉर्ड डलहौजी ने ये बोला था कि किसी राजा का एक प्रॉपर उत्तराधिकारी होना चाहिए, राजा का अपना बेटा ही उत्तराधिकारी बनेगा, आप किसी को गोद नहीं ले सकते हैं। उसके चलते इन्होंने बहुत सारे स्टेट्स पर कब्जा किया, जैसे कि झांसी पे, सतारा में, जैतपुर में, संभलपुर में, उदयपुर में, नागपुर। आपको ये डेट्स याद रखने की ज़रूरत है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू में काफ़ी बार पूछा जाता है कि किस टाइम पर किस राज्य पे उन्होंने कब्जा किया, तो आप डेट्स को बिल्कुल ध्यान में रखें कि कौन से डेट को क्या हुआ था। पॉलिटिकल कारण में दूसरा कारण है अवध का अनेक्सेशन, यानी कि अवध पर इन्होंने किस तरीके से कब्जा किया था। अवध, लॉर्ड डलहौजी ने अवध को कैप्चर किया था इस नाम से कि उन्होंने मिस रूल है, वहाँ मिस गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट अच्छे से रूल नहीं कर पा रही है, इसलिए उन्होंने अवध पर कब्जा किया था। ये दूसरा कारण बनता है, दूसरा कारण बनता है पॉलिटिकल कॉज, जो हमारे पॉलिटिकल कारण बनता है इसका रिवोल्ट का। हम थर्ड कारण पे आते हैं, disrespect shown to Bahadur Shah, यानी बहादुर शाह, बहादुर शाह द्वितीय के प्रति किया गया अनादर। आफ्टर द, हमने देखा था बहादुर शाह जफर जो हैं, या बहादुर शाह सेकंड भी बोलते हैं हम, आपको एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है बहादुर शाह या बहादुर शाह जफर, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, ये दोनों एक ही हैं। और Bahadur Shah last emperor, Mughal emperor in India थे, यानी कि लास्ट मुगल बादशाह जो इंडिया के अंदर आए थे, ठीक है। तो अब इन्होंने इनके साथ क्या हुआ, इनको लाल किला, इनकी डेथ के बाद में लाल किला को इनकी जो वाइफ है यानी कि हजरत महल, उनको और उनके जो रिश्तेदार हैं उनको लाल किला खाली करने के लिए कह दिया गया। तो इस वजह से ये आक्रोश का तीसरा कारण बनता है। अब हम देखते हैं लॉर्ड कैनिंग ने 1857 में इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आप ये नोट करें कि 1856 में क्या हुआ था। 1856 में लॉर्ड कैनिंग ने अनाउंस किया था कि successor of Bahadur Shah were to be known as prince and not king, यानी कि इन्होंने अबॉलिशन ऑफ टाइटल्स कर दिया गया था। टाइटल्स जो हैं वो बिल्कुल निष्कासित कर दिए और किंग ना कहना जाना, सिर्फ प्रिंस कहे जाएंगे। तो ये आप इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा। 1856 में ये कहा गया था, किस किन्होंने किया था, लॉर्ड कैनिंग। अब हम फोर्थ पॉइंट पे आते हैं जो कि है सब्सिडरी अलायंस, सहायक गठबंधन। ये किसने दिया है, लॉर्ड वेलेस्ली ने। लॉर्ड वेलेस्ली ने इंट्रोड्यूस किया है। उन्होंने इंट्रोड्यूस किया, उन्होंने ये बोला गया कि आपको इंडियन किंगडम्स की किंग्स जो हैं उनको किंगडम में ब्रिटिश आर्मी को रखना अनिवार्य है। ब्रिटिश रूल जो है उसको आपको सुप्रीम मानना है और उसके बाद में आपको इन आर्मी का खर्चा पानी सब देना है। और जो थर्ड पॉइंट है कि इसका ये इसका रिजल्ट हुआ कि इन लोगों ने अपनी इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता, जो वेरियस स्टेट्स हैं उन्होंने अपनी स्वतंत्रता खो दी थी और वो ब्रिटिशर्स के कंट्रोल में ज़्यादा आने लगे। कोई भी ट्रेड करेंगे, इसमें यह भी कहा गया कि अगर आपको किसी राजा को किसी राजा से बातचीत करनी है या किसी और राजा के साथ में आपको कोई संबंध बनाने हैं या कोई भी तरह का ट्रेड करना है तो वो कौन करेगा, तो वो वो कैसे कौन करेगा, वो लोग राजा की, ब्रिटिशर्स की उनको परमिशन लेनी इंपॉर्टेंट है। तो ये चीज़ें हमने देखी सब्सिडरी अलायंस। इसमें आपको क्या नाम याद रखना है? लॉर्ड वेलेस्ली। हमारा लास्ट कारण बनता है treatment given to Nana Sahib and Rani Lakshmibai. जैसे मैंने पहले पॉलिटिकल कॉज में बताया था डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स यानी कि हड़प की नीति थी। हड़प की नीति में रानी लक्ष्मीबाई से झांसी को ले लिया गया। रानी लक्ष्मीबाई का अपना कोई भी पुत्र नहीं था, उन्होंने उसको अडॉप्ट किया था यानी कि गोद लिया था। गोद लेने के कारण झांसी को उन लोग ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत अपने कब्जे में ले लिया था। दूसरा पॉइंट है हमारा नाना साहेब। नाना साहेब पेशवा के बेटे थे, उनको पेंशन देने ने ब्रिटिशर्स ने यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने मना कर दिया था। तो ये इस कारण आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि हम किस, कौन किस लिए पार्टिसिपेट कर रहा है। नाना साहेब इसलिए भाग ले रहे हैं क्योंकि उन्हें पेंशन नहीं मिल रही है, रानी लक्ष्मीबाई इसलिए हमारे साथ में है क्योंकि उनकी झांसी को उनसे ले लिया गया है। अब हम दूसरे कॉज पे आते हैं यानी कि सोशल रिलीजियस कॉज यानी कि सामाजिक और धार्मिक कारण। सबसे पहला इसमें सामाजिक और धार्मिक कारण में सबसे पहला कारण जो है वो है अबॉलिशन ऑफ सती सिस्टम। हमें सती प्रथा एक ऐसी प्रथा है जो बरसों से चली आ रही है। इसका सबसे ये सती प्रथा में ये होता है, आप सभी को पता होगा कि सती प्रथा में जब किसी हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो वाइफ को उनके साथ में जिंदा जलाया जाता है, वाइफ को उसके साथ में सती होना अनिवार्य है। इसका पहला सबसे इम्पॉर्टेंट नाम अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए तो राजा राम मोहन रॉय है। बट इसका अबॉलिशन का अबॉलिशन फाइनली एंड में किसने किया तो वो है, अगर आपसे अबॉलिशन के बारे में पूछा जाए कि इसको खत्म किसने किया था तो Lord William Bentinck in the year 1829। 1829 आपको याद रखना है और लॉर्ड विलियम बेंटिक आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रखना है कि किसने इसका अबॉलिशन किया था, लॉर्ड विलियम बेंटिक। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं कि इन लोगों ने विडो रीमैरिज को प्रमोट किया था। विडो रीमैरिज आपको पता है विडो रीमैरिज क्या होती है कि विधवा पुनर् शादी कर सकती है। तो विडो रीमैरिज एक्ट जो है ये इन्होंने स्टार्ट किया था, विडो रीमैरिज को इन्होंने प्रमोट किया था क्योंकि और अब ये भले ही हमारे एक पॉजिटिव रिफॉर्म्स में आते हैं, यानी कि आगे हम जब पढ़ेंगे रिफॉर्मर्स के बारे में तब हम इसको वापस पढ़ेंगे, बट ये रिफॉर्म्स अच्छे थे तो इनको विरोध क्यों किया गया? क्योंकि ऑर्थोडॉक्स हिंदू जो हमारे हैं, हमारे जो कल्चर हैं, हमारी जो वैल्यूज़ है जो हम शुरुआत से पढ़े जा रहे हैं, तो उनके ये बिल्कुल खिलाफ था। तो ऑर्थोडॉक्स हिंदू ने इन दोनों प्रथाओं को इस बेसिस पे गलत कहा कि ये मॉडर्न है, ये वेस्टर्नाइज कल्चर से आई हुई है, तो ये प्रथाएं गल, ये प्रथाओं को ख़त्म ना किया जाए।
अब इसी इसी से हम थर्ड पॉइंट को लेते हैं, western methods of education. Chartered act आया था, ब्रिटिशर्स चार्टर्ड एक्ट लाए थे, जिसके अंदर वो क्रिश्चियन स्कूल्स इंडिया में इस्टेब्लिश करे थे, यानी कि उनका क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करे थे, क्रिश्चियन सब लोगों को क्रिश्चियंस में कन्वर्ट करना चाहते थे। वो अपनी ही, अपने ही कल्चर को बढ़ावा देने के लिए उसी के तहत पढ़ाई कराया जाते थे। तो हमारे इंडियंस को ये चीज़ें पसंद नहीं आई कि हमें वेस्टर्न एजुकेशन पढ़ना है, क्योंकि हम हमारे कल्चर से रिलेटेड है तो हमें वही पढ़ना है। इस चक्कर में उन लोगों ने वेस्टर्न एजुकेशन को बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया। अब हम थर्ड पॉइंट पे आते हैं, the fear of conversion into Christianity. जब उन्होंने क्रिश्चियन स्कूल्स इस्टेब्लिश करना शुरू किया, क्रिश्चियन स्कूल बनने लगे, क्रिश्चियनिटी को प्रमोट करने लगे, चर्च वगैरह बनने लगे, तो लोगों में एक भय पैदा हो गया कि गवर्नमेंट जो है या ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो हमें क्रिश्चियन बनाना चाहती है, हमारा कल्चर छोड़ के हमें क्रिश्चियंस में कन्वर्ट होना पड़ेगा। क्रिश्चियंस कन्वर्ट होने के लिए वो ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपने नए नए पैतरे आजमाए, जैसे कि वो लोग कंसेशन देते थे, इन लोगों को टैक्स कम देना पड़ता था, इन लोगों को रोजगार जल्दी मिलता था। तो इस चक्कर में इन इस डर के चलते ही उन्होंने ये बिल्कुल ये क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट होने वाली जो बात है उसको भी बिल्कुल एग्री नहीं करें, हमारे हिंदूज बिल्कुल इसके साथ नहीं थे। अब हम आ गए हैं policy of racial discrimination. Racial discrimination ये होता है कि वो अपने लोगों को ज़्यादा अच्छा समझते थे और हमें बिल्कुल भी ट्रीटमेंट अच्छा नहीं देते थे। ट्रीटमेंट का मतलब ये होता है कि वो अपने वाले लोगों को हमेशा हमसे ऊपर रखा करते थे और हमेशा हमें हिंदू और बाकी समाज को या बाकी मुस्लिमों को ये लोग इन्फीरियर समझते थे। इसका एग्जाम्पल ये है कि वो सेना के अंदर भी हमसे हर चीज़ में, सेना में हमें सबसे ज़्यादा सूबेदार और इसी में ही लगाया करते थे, बल्कि अपने लोगों को वो हमेशा ऊपर वाली पोस्ट पे रखा करते थे। लास्ट पॉइंट है हमारा टैक्सिंग द रिलीजियस प्लेसेस. हमें अपनी ही मंदिर मस्जिद जाने के लिए हमें खुद ही टैक्स पे करना पड़ता था ताकि हम लोग अपने रिलीजन फॉलो ना कर सकें, और हम लोगों को अप, अपने ही रिलीजन से दूर रखने के लिए मंदिर मस्जिद का निर्माण ना हो, इस चक्कर में ये लोग टैक्स पे करवाते थे हमसे ही अप, हमारे ही मंदिर और मस्जिद जाने के लिए। तो इसका भी मौलवीज जो हैं या हमारे हिंदी कल्चर के लोग हैं, उन लोगों ने इसको इस वजह से इन लोगों ने आंदोलन में काफ़ी लोगों ने भाग लिया। अब हम अगले कारण पे आते हैं जो है आर्थिक कारण यानी इकोनॉमिक कॉज। सबसे पहला है इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन। आपसे एग्जाम में काफ़ी बार क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाता है कि जो सबसे ज़्यादा अगर हम बोलें सबसे ज़्यादा आक्रोश जो है वो किस लो, किन लोगों ने किया, तो आपको आंसर लिखना है सिपाही या फिर पीजेंट्स, पीजेंट्स यानी कि किसान। और सबसे ज़्यादा आक्रोश किस पर ये करने में मदद किसने की, ज़मींदारों ने। ज़मींदार, आप ये याद रखिएगा, ज़मींदार हमारे साथ शुरुआत से ही नहीं थे, वो ब्रिटिशर्स के सपोर्ट में थे क्योंकि उन्हें भरपूर टैक्स मिल रहा था और उनको भरपूर अपनी कमाई करने का साधन मिल चुका था, तो वो हमारे पीजेंट्स यानी कि फार्मर्स के नहीं सोचते थे।
अब फार्मर्स के साथ क्या हो रहा था, उनको हैवी टैक्सेस पे करने पड़ रहे थे लैंड, अपने लैंड पर। अगर वो टैक्स पे नहीं, टैक्स पे करने के लिए वो लोन्स लिया करते थे मनी लेंडर्स से, यानी कि ज़मींदारों से। अब टैक्स पे नहीं करने की वजह से वो काफ़ी बार अपनी लैंड को खो देते थे, अपने ही ज़मीन को वो खो देते थे। इसके अलावा भी इनका बहुत तरीके से शोषण किया गया, जैसे अंग्रेज़ अपनी ही मर्जी से इनसे अपनी वो कैश क्रॉप्स उगवाते थे। कैश क्रॉप्स का मतलब आपको पता होगा, कैश क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती है जो हमें पैसा आमदनी लेकर आती है उनके। वो भले ही हमारे यहाँ काम की नहीं हो, वो हमारी ज़मीन को बंजर कर देती हूँ, बट वो उनके लिए बहुत काम की थी क्योंकि उन्हें उससे पैसा मिल रहा था। अब हम बात करते हैं decay of cottage and handicraft industries की, यानी कुटीर और हस्तशिल्प उद्योग। इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ रहा था ब्रिटेन में, बहुत सारी फैक्ट्री, हमें पता है वेस्टर्न कल्चर कैसा है जहाँ फैक्ट्री वगैरह को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती थी। हमारे मजदूरों से सामान, कच्चा माल यहाँ से ट्रांसपोर्ट करवाना अपने देश में और वहाँ से फिनिश्ड गुड बनवा के हमारे ही मार्केट में बेचा जा रहा था। और इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से हमारे जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री है उनको चीप गुड्स यानी कि चीप सामान जो वहाँ ब्रिटेन में मिल रहा है, जो फैक्ट्रियों में बन रहा है, उससे कम्पीट करना पड़ता था। जब हमें सस्ता सामान मिल रहा है तो हम महंगा नहीं खरीदते थे। इस वजह से सबसे ज़्यादा नुकसान जो हुआ वो कॉटेज और हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री के वर्कर्स को हुआ और वो बेरोज़गार हो गए। बेरोज़गार और भुखमरी की स्थिति आ गई उनकी, उनको काम नहीं मिल रहा था क्योंकि हम सारा कुछ फैक्ट्री बने प्रोडक्ट्स से खरीद रहे हैं, तो उनको रोज़गार मिलना बंद हो गया और इसकी इसी कारण उनमें भुखमरी और गरीबी की स्थिति आ गई थी। अब हम मिलिट्री कॉजेज़ की बात करेंगे कि सैनिकीय कारण, ये सबसे इंपॉर्टेंट कॉज भी है इसका। सैनिकों ने क्यों पार्टिसिपेट किया, सैनिक में ऐसा क्या सैनिकी कारण होंगे जिस वजह से उन लोगों ने बढ़ चढ़ के इसमें पार्टिसिपेट किया है इस आंदोलन में। सबसे पहला कारण है डिसअप्रोप्रिएट रेशियोज। हमेशा हमारी आर्मी के, अपनी आर्मी में हमारे, हम लोग इंडियंस लोगों को या इंडियन सिपाहीज को वो लोग एम्प्लॉय किया करते थे। आप देख रहे हैं Indian sepoys form more than 87% of British troops in India, और फिर भी उन्हें इंफीरियर समझा जाता था, हमें ब्रिटिश सोल्जर्स से कम समझा जाता था। ऐसा क्यों? हम, हमें इंफीरियर क्यों समझा जाता था? काफ़ी बार बहुत सारे ब्रिटिशर्स ने बहुत सारे वॉर्स लड़े हैं, बहुत सारे उन्होंने उसमें हमारी आर्मी को उन लोगों ने, हमारे आर्मी मैन को उन्होंने एम्प्लॉय किया। फाइव इज टू वन का रेशियो हुआ करता था, पाँच इंडियंस पे एक ब्रिटिश सिपाही लगाया जाता था। फाइव इज टू वन का मतलब होता है पाँच हमारे सोल्जर्स तो एक उनका सोल्जर। किसी भी जगह अगर मरने की बात होती थी, लड़ाई की बात होती थी, तो हमारे सोल्जर्स को आगे किया जाता था और वो क्रेडिट खुद के सोल्जर्स को देते थे। Lower salaries to Indian sepoys, भारतीय सिपाहियों को कम वेतन देना।
अपने भले ही वो सेम रैंक के लोग हों, सेम पोस्ट पे लगे हों, फिर भी हमें लोअर सैलरीज पे रखा जाता था और खुद के सिपाहियों को ज़्यादा सैलरी दी जाती थी। थर्ड पॉइंट पे आते हैं ill treatment to the Indian soldiers, हमारे सोल्जर्स के साथ में सही व्यवहार नहीं करना। 1856 के अंदर लॉर्ड कैनिंग ने इशू किया था एक सर्विस लेटर जो कि एनलिस्टमेंट एक्ट है। वो रिक्वायर करता था कि सिपाही को रेडी रहना है, कहीं पे भी बाहर कोई लड़ाई हो रही है, कहीं भी ओवरसीज कुछ भी लड़ाई हो रही है, तो हमें हमारे इंडियन सिपाहीज को रेडी रहना पड़ता था वहाँ जाने के लिए। बल्कि वो अपने सिपाहीज को बाहर नहीं भेजा करते थे। कोई लड़ाई आंदोलन में आपको बिना सवाल जवाब वहाँ जाना है। तो ये जो ट्रीटमेंट है, अब ये आपको याद रखना है, 1856 में किसने दिया था? Lord Canning. Lord Canning. Last कारण है less chances of promotion to Indian sepoys. जैसे हमें पता है कि इंडियन सिपॉयज जो है उनकी हाईएस्ट पोस्ट होती थी सूबेदार की, चाहे वो कितनी भी मेहनत करे, चाहे वो कितना भी अच्छा काम करे, बट हमारी जो लास्ट पोस्ट जिस पे हमें रखा जाता था वो था सूबेदार। बल्कि उनके लिए वो सारी अपॉर्चुनिटी खुली थी कि वो सारी बड़ी पोस्टों पर अंग्रेज हुआ करते थे। इवन एडमिनिस्ट्रेशन जो होता है, यानी हमारा कोर्ट जज है, अगर हम कोई फैसला सुनवाई करने जाते थे तो हमेशा वो ब्रिटिशर्स के फेवर में ही जाता था। वो लोग उसका पक्ष, ब्रिटिश आर्मी अपना पक्ष लेती थी, हर जगह ब्रिटिशर्स अपना ही पक्ष लेते थे, हमें वो हमेशा अपने आप से कम समझते थे। तो ये सारे बनते हैं हमारे मिलिट्री कॉज। अब हम लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट कारण पे आते हैं जो है इमीडिएट कॉज। ऐसा क्या हुआ जो इमीडिएट इमीडिएटली या फिर हम कैसे तत्कालीन में जिसकी वजह से रिवोल्ट को हवा मिल गई, रिवोल्ट आग की तरह सब जगह फैल गया। सबसे पहले हम लिखेंगे कि इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है use of Enfield rifle cartridge, यानी एनफील्ड राइफल कार्ट्रिज का यूज। हमेशा पहले हम लोहे की कार्ट्रिज यूज़ किया करते थे अंग्रेज, उसके बाद में उन्होंने ये इसको इंट्रोड्यूस किया इस एनफील्ड राइफल कार्ट्रिज। ऐसा क्या है एनफील्ड राइफल कार्ट्रिज का, जो इसको जो हम ग्रीस किया करते थे, ये जो ग्रीस किया करते थे वो काओ और पिग के फैट से, यानी गाय और सुअर का यूज़ किया गया उनकी ग्रीस बनने में। तो इसमें इससे बहुत सारे भारतीयों में आक्रोश पैदा हुआ, क्योंकि उनको आप एक आगे मैं आपको इमेज में समझाऊंगी कि किस तरीके से वो कार्ट्रिज का यूज़ किया जाता है और ऐसा क्यों हुआ। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं कि सबसे पहले ये लोग कार्ट्रिज को, ये कार्ट्रिज को किस तरह से ब्रोक करना, तोड़ना पड़ता है, जो हमारे मुंह से हम इसे तोड़ते हैं। ये फर्स्ट इमेज बताती है कि सोल्जर्स जो है वो कार्ट्रिज को अपने दांतों से तोड़ा जाता है, जो ग्रीस किए हैं किससे, काव और पिग के फैट से। सेकंड हम उसे लोड करते हैं और थर्ड फिर हम इसे गन बना के फिर शूट करते हैं। सो ये पिक्चर बिल्कुल परफेक्ट बता रही है आपको। पहले में ये लोग इसको बाइट कर रहे हैं, दूसरे में इसको लोड कर रहे हैं और थर्ड में ये फाइनली बन गया है।
तो एनफील्ड राइफल कार्ट्रिज का जो यूज़ है, इस, इसने बहुत सारे इंडियंस के सेंटिमेंट्स और मुस्लिम्स के सेंटिमेंट्स को हर्ट किया। अब 18 मार्च 1857 में मंगल पांडे जो सिपाही थे कहाँ पे, बैरकपुर में। ये question exam point of view से में बहुत बार पूछा भी गया है और इम्पोर्टेंट भी है कि 1857 में आप नाम याद रखिएगा मंगल पांडे जो सिपाही थे बैरकपुर में, उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया कि वो उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया कि वो इस कार्ट्रिज को या फिर इस गन को या ग्रीस की हुई गन को यूज़ नहीं करेंगे। और उन्होंने दो लोगों को अटैक भी किया, दो सीनियर ऑफिसर्स को अटैक किया, जिसमें लेफ्टिनेंट बाग थे और हर्से थे। आप नाम याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन से दो लोगों पे अटैक किया तो आपको आंसर पता होना चाहिए। उनको एट अप्रैल को हैंग कर दिया गया डेथ पे, उनकी डेथ हो गई। उन, उसके बाद में नाइन्थ मई से बहुत सारे सोल्जर्स जो हैं वो ये रिवोल्ट बैरकपुर से होते हुए मेरठ गया है नाइन्थ और नाइन्थ मई 85 सोल्जर्स जो थे मेरठ के, उन्होंने भी रिफ्यूज़ कर दिया गया कि और उनको सेंटेंस किया गया 10 साल की जेल के लिए। तो हम देख रहे हैं कि मंगल पांडे का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है इमीडिएट कॉज में, क्योंकि उन्होंने इन राइफल को यूज़ करने से मना कर दिया था। दूसरी बात, उन्होंने दो सोल्जर्स को शॉट डेड भी किया था। और फिर हम आगे देखेंगे कि एट्थ अप्रैल को हालांकि उनकी डेथ हो चुकी है, बट अब ये रिवोल्ट मेरठ से और आगे जा रहा है। ये एक ब्रीफ मैंने आज आपको समझाया है कि ये क्या नेचर है इसका, क्या कॉजेज हैं। अब हम आगे जो हैं इसको इन डिटेल पढ़ेंगे, हर एक पॉइंट कवर करेंगे। तब तक आप ये पीडीएफ, इसको पीडीएफ फॉर्म में हिंदी इंग्लिश में आपको अवेलेबल है ऐप में, तो आप आराम से उससे देख के पढ़िए। मैं आशा करती हूँ कि लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Until then, good bye, have a great day.